हेलो दोस्तों, देखिए मैं आपके साथ ये डिज़ाइन शेयर करूँगी। ये डिज़ाइन मैंने कैसे बनाया, तो देखिए बहुत ही प्यारा बनकर आता है। इसे sweater में या बच्चों की sweater, ladies cardigan, jacket, लड़कियों के TOP किसी में भी अप्लाई कर सकते हो आप। बहुत ही प्यारा बनकर आता है। और इसमें मैंने ये बॉर्डर बनाया है। ये देखिए चार सिलाई का डिज़ाइन है दोस्तों। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने ये उलन ली है वर्तमान की, और इसमें देखिए इसमें ये बताया है कि एट या नाइन नंबर की नीडल लेनी है, तो मैंने इसमें नाइन नंबर की नीडल ली हुई है। तो देखिए ये डिज़ाइन की पहली रो है दोस्तों। पहले फंदे को आप चाहे तो बना लीजिए, मैं इसे स्लिप करूँगी ऐसे ही। और देखिए इसको ऐसे नहीं ऐसे उतारना है और इसको ऐसे बनाना है। इस रो में फर्स्ट रो है इस डिज़ाइन की। देखिए ये ऐसे उतारा, ऐसे उतारा और इसे सीधा बना लिया। एक फंदा ऐसे उतारा और इसे सीधा ऐसे उतारना है, ना कि ऐसे ऐसे। एक उतारा, ये सीधा बना लिया, ये उतारा और ये सीधा बना लिया, ये ऐसे उतारा और ये सीधा। तो दोस्तों मैं इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ, आगे आपको बताती हूँ उल्टी साइड में कैसे करना है। ये सीधी साइड है, ये देखिए उल्टी साइड। और हाँ दोस्तों, मैंने इसमें फंदे नहीं बताए, मैंने मैं ये अपनी बेटी के लिए बना रही हूँ TOP, तो इसमें मैंने 120 फंदे डाले हैं। बॉर्डर में मैंने 100 फंदे डाले और ऊपर 20 फंदे यानी कि 20 फंदे मैंने यहाँ बढ़ा लिए, तो 120 फंदे यहाँ पर कंप्लीट कर लिए। तो देखिए ये डिज़ाइन टू के मल्टी में रखा जाएगा और एक फंदा एक्स्ट्रा रखा जाएगा दोस्तों। तो ये उल्टी साइड और उल्टी साइड में देखिए ये फैला फंदा आपको बनाना है तो बना लीजिए। मैं इसे ऐसे ही स्लिप करूँगी और ये स्लिप किया हुआ फंदा ऐसे ही स्लिप करेंगे। और देखिए इस उल्टे में ऐसे करना है, धागा पीछे की तरफ और इसे भी सीधा बनाना है। पहले हमने उल्टी तरफ से उल्टा बनाया था और सीधी तरफ से सीधा, तो अब हम उल्टी तरफ से भी इसे सीधा ही बनाएंगे। तो धागा अपनी तरफ और ये स्लिप किया हुआ फंदा ऐसे ही स्लिप किए करेंगे और धागा पीछे की तरफ और इस फंदे को सीधा, धागा अपनी तरफ और इसे ऐसे ही स्लिप करेंगे और इस बुने हुए धा फंदे को सीधा बना लेंगे। धागा अपनी तरफ स्लिप किया हुआ फंदा ऐसे स्लिप करेंगे और फिर धागा पीछे की तरफ और इस फन बुनाई वाले फंदे को सीधा। ये जो फंदा सीधा बना है दोस्तों, ये हमने सीधी साइड में भी बुना था और जो स्लिप किया था उसे उल्टी साइड में भी स्लिप करना है। देखिए ऐसे इसे सीधा। और दोस्तों मेरा ये डिज़ाइन आपको अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना और मेरे वीडियो को लाइक कर देना। जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें। देखिए तो मैं इस रो को कंप्लीट कर लेती हूँ। ये सारी रो ऐसे ऐसे ही बनेगी। तो मैं सीधी साइड में आकर फिर आपको आगे बताती हूँ कैसे करना है। देखिए लास्ट में उल्टी तरफ ये फंदा बनाकर ये फंदा स्लिप किया हुआ ऐसे स्लिप कर लिया और ये वाला लास्ट वाला फंदा ऐसे उल्टी तरफ से उल्टा ही बुनेंगे। और ये सीधी साइड देखिए दोस्तों, आप ये सीधी तरफ से डिज़ाइन है और उल्टी तरफ से भी ये बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बनकर आया है। देखिए, और आप इस डिज़ाइन को जो उल्टी तरफ है इसको भी आप सीधी तरफ रख सकते हो। बहुत ही प्यारा अलग सा डिज़ाइन बनकर आएगा और कोई भी समझ नहीं पाएगा कि ये डिज़ाइन कैसे बना है। देखिए बहुत ही प्यारा डिज़ाइन आपको दिखाई भी दे रहा होगा। ये देखिए उल्टी तरफ से है ये डिज़ाइन। और अब चलिए ये है थर्ड रो इस डिज़ाइन की और सीधी तरफ से।
और ये पहला फंदा मैंने स्लिप करूँगी और अब ये सभी फंदे सीधे सीधे बनेंगे, ये रो सीधी सीधी बनेगी। ये इसकी तीसरी रो है। चार सिलाइयों का डिज़ाइन है दोस्तों, बिल्कुल ही आसान। इसे तो अगर कोई नया नया है सिलाई सीखने में वो भी आसानी से बना लेगा। देखिए मैं आपको ये रो कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये सारी रो सीधी सीधी ही बनेगी ऐसे, और मैं उल्टी रो पर आकर आपको बताती हूँ। ये उल्टी तरफ फोर्थ रो इस डिज़ाइन की। देखिए पहला फंदा मैं ऐसे ही उतारूंगी और ये उल्टे उल्टे बना लेंगे। ये सारी रो उल्टी उल्टी, बिल्कुल ही आसान डिज़ाइन है दोस्तों। ये उल्टी उल्टी बना लेंगे और सीधी तरफ से फिर जो हमने पहली रो, जो मैंने डिज़ाइन शुरू से बताया, जो पहली रो से वहाँ से फिर से स्टार्ट हो जाएगा। और दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ये डिज़ाइन कैसा लगा। तो मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ।